हमने अभी तक वेरियस एक्ट्स वगैरह के बारे में पढ़ा और ट्रिप्स वगैरह के बारे में भी पढ़ा। वो उरुग्वे राउंड जो हुआ था, जिससे कि हमारा जो एंड रिजल्ट जहाँ पे हमें WorldTradeOrganisation से जैसा एक बड़ा सा एक ऑर्गेनाइजेशन वगैरह मिला, तो वो सब के बारे में हमने पढ़ लिया। अब ना कुछ प्रॉब्लम्स और इश्यूज भी हैं इस टॉपिक में, और वो प्रॉब्लम्स और issues again they are related to various aspect, और वो क्या-क्या चीज़ें हैं जहाँ दिक्कतें आ रही हैं वो हम आज देखेंगे। देखो, WorldTradeOrganisation वगैरह बन गया था, उरुग्वे राउंड भी हो गया था हमारा, देर वर मल्टी ट्रेड नेगोशिएशंस हुए थे and finally we had the WorldTradeOrganisation, जिससे कि जो इंटरनेशनल ट्रेड है वो काफ़ी हद तक काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था। इंटरनेशनल ट्रेड पहले इतना ज़्यादा नहीं होता था, बट इन सब के बाद जो है काफ़ी ज़्यादा जो है वो बहुत ज़्यादा तरीके से बढ़ गया। बट स्टिल अगर हम बोलें कि अगर बढ़ा है ये इंटरनेशनल ट्रेड तो वो सबके लिए बढ़ना चाहिए, यानी कि जो डेवलपिंग नेशंस हैं तो वो भी डेवलप्ड हो जाने चाहिए, उनको भी बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट वगैरह होना चाहिए। बट ऐसा नहीं है, वो जो डिज़ायर्ड रिजल्ट हमें चाहिए था वो वाला रिजल्ट जो है हमको मिला नहीं। सो, कुछ प्रॉब्लमें जो थी ऑब्वियसली फेस करनी पड़ी थी, जिसमें सबसे पहले जो हम देखेंगे that was with respect to GATS. जो गैट्स जो था, जो general agreement on trade in services था, उसमें देखो क्या था, उसमें ना कुछ ना कुछ ऑब्लिगेशंस थे। Okay, there were certain obligations जो कि सारे मेंबर नेशंस, जितने भी मेंबर नेशंस हैं जो कि इंटरनेशनल ट्रेडिंग कर रहे हैं इन सर्विसेज। अब हम यहाँ पे सर्विसेज की बात करेंगे। सर्विसेज यानी कि इसमें आपका ट्रांसपोर्टेशन आ सकता है, आपके फाइनेंशियल सर्विसेज आ, तक, आ सकते हैं, टेलीकम्युनिकेशन आ सकता है, ऑडियो विजुअल मीडिया, टूरिज्म हो गया, ये सारी चीज़ें जो है इसके अंदर आएगा आपका। तो इसमें जो है कुछ ऑब्लिगेशंस रहते हैं, जितने भी मेंबर नेशन है, इसके मेंबर नेशन जो है उनको कुछ ऑब्लिगेशन रहता है, जैसे कि एक रहता है आपका मोस्ट फेवर्ड नेशन वाला, ये हमने ऑलरेडी पढ़ लिया था। It is an obligation which prevents countries from discrimination between foreign suppliers of services. तो इससे जो है आपका किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। जो फॉरेन सप्लायर्स हैं, जो कि सामान को सप्लाई करते हैं या फिर उनके जो सर्विसेज हैं उसमें जो है किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं होगा। फिर ट्रांसपेरेंसी जो है वो रखने को बोला गया था कि सारे कंट्रीज जो है वो laws regulations with respect to services वगैरह ही अच्छे से पब्लिश करेंगे, ट्रांसपेरेंट मैनर में पब्लिश करेंगे, ताकि सबको जो है एक दूसरे को देख के जो है वो चीज़ क्लियरली समझ में आ जाए। इसके अलावा जो एक और ऑब्लिगेशन था that was obligation of each member to promptly respond to all the request for specific information. अगर जो है किसी भी मेंबर से कोई इंफॉर्मेशन मांगा जाता है तो दे शुड रिस्पॉन्ड प्रॉम्प्टली, उनको जो है जल्दी से ही रिस्पॉन्ड करना चाहिए। Okay, so as per GATS, GATT का जो भी रूल रेगुलेशन था वो यही था, यही जो तीन मेन थे ये थे। बट इसमें भी देखो अब सर्विसेज का अगर हम एरिया बताएँ तो सर्विसेज जो है काफ़ी सारे कंट्रीज में काफ़ी हद तक जो है प्रोटेक्टेड रहते हैं, क्योंकि काफ़ी सर्विसेज ऐसे होते हैं जो वो लोकेशन सेंट्रिक होते हैं, ज्योग्राफी पे बेस्ड होते हैं, उस एरिया स्पेसिफिक होते हैं, कुछ पॉलिटिकल और उसका सोशल इकोनॉमिक इम्प्लीकेशन रहता है। इसलिए जो है कुछ ना कुछ चीज़ें, कुछ सर्विसेज जो है वो एकदम से क्या हो जाती हैं, वो एकदम से स्पेसिफिक नेचर की हो जाती है। और उन चीज़ों को बचाने के लिए क्या करना होता है, हमें वो कंट्रीज़ को जो है उस चीज़ को बचाने के लिए कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाना पड़ता है। ऑब्वियसली रिस्ट्रिक्शन लगाना पड़ेगा, जैसे कि या तो कोई सीलिंग लिमिट लगा देंगे कि आप जो है इस चीज़ में इन्वेस्ट जो है एक हद तक ही कर सकते हो, या फिर मार्केटिंग पे रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे, या फिर जो फॉरेनर्स है फॉरेनर्स को एम्प्लॉयमेंट नहीं देंगे। कुछ कंट्रीज़ में आपने देखा होगा फॉरेनर्स को एम्प्लॉयमेंट नहीं देते, तो वो जो है पर्टिकुलर उस जगह का कुछ हेरिटेज हो गया, कुछ भी वॉट एवर चीज़ है उस चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए होगा, ये, ये चीज़ें करते हैं। तो ये बोला गया था कि भाई हम जितना ज़्यादा जो है लिबरलाइजेशन, देखो लिबरलाइजेशन तो उस टाइम हो ही गया था, और ये बोला गया था कि लिबरलाइजेशन ऑफ ट्रेड से जो था है वो क्या हो जाएगा, वो जो एमएनसीज होते थे वो सबसे ज़्यादा पैसा किसके पास है, वो एमएनसीज के पास है। हमारे इंडिया में भी बहुत सारे छोटे-छोटे छोटे-छोटे एक्सपोर्टर्स वगैरह हैं, पर वो सब ना ठीक है अपना थोड़ा बहुत कमा लेंगे, बट जो मेन जो अगर फंडिंग की बात करें, मेन फंड रहता है फॉर इन्वेस्टमेंट, वो रहता है इन एमएनसीज के पास में। और ये क्रिटिक्स लोग वगैरह ये बोलते थे कि भाई अगर ये इनके पास जो रिसोर्सेज है ये इन्वेस्टमेंट भी करेंगे, ये एक्सपोर्ट भी करेंगे, तो ये जो है इनको एक एडवांटेज मिलेगा, ये जो है डोमिनेट करेंगे पूरी के पूरे मार्केट को। प्लस अगर हम डेवलप्ड कंट्रीज की बात करें तो जो डेवलप्ड कंट्रीज होते हैं वो डेवलप्ड कंट्रीज ऑलरेडी जो है जो सर्विसेज के मामले में डेवलप्ड कंट्रीज बहुत ही ज़्यादा आगे हैं, और वो आगे इसलिए है क्योंकि उसके, उनके पास क्या रहता है इस सबको सपोर्ट करने का एक जो टेक्नोलॉजी है वो उनके पास पहले से ही है, उनके पास वो एकदम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी लेके बैठे हुए हैं। हमारी तरह नहीं है कि डेवलपिंग कंट्रीज की तरह नहीं है कि पुरानी टेक्नोलॉजी लेके बैठे हुए, उनके पास ऑलरेडी डेवलप्ड टेक्नोलॉजी है। तो जितना एफिशिएंट आपका टेक्नोलॉजी होगा, जितना हाई एडवांस्ड आपका टेक्नोलॉजी होगा, उतना एफिशिएंटली आपका काम भी होगा। तो काम होगा मतलब आपका सर्विसेज भी जो है उतना क्विक सर्विसेज वगैरह होगा। तो अगेन जो है यहाँ पे अपर हैंड आप देखो किसको मिल रहा है, अपर हैंड जो है आपको क्लियरली दिखेगा कि यहाँ पे जो है जो हमारे डेवलप्ड नेशंस है, डेवलप्ड कंट्रीज जो है, उनको एक अनफेयर एडवांटेज यहाँ पे मिल रहा है as compare to the your exporter या फिर everything that is in your developing countries. तो यहाँ पे अनफेयर एडवांटेज क्लियर मिल रहा है, क्लियर कट यहाँ पे एडवांटेज किसको मिल रहा है, डेवलप्ड कंट्रीज को।
सो, uh, जो सेकेंड हमारा मेन जो इश्यू है that is with respect to anti dumping measures as well as your safeguarding actions. तो यहाँ पे जो है, लिबरलाइजेशन uh, के कारण हमें जो है काफ़ी ज़्यादा जो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हद तक बढ़ गया था। एंड इसमें एक चीज़ था जो कि Anti-Dumping कहलाता था। इसमें होता क्या था कि काफ़ी सारे ऐसे गुड्स थे जो कि मैन्युफैक्चर होते थे, जो कि चीपली मैन्युफैक्चर होते थे। अगर किसी चीज़ को, अगर कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसका जो है एक्सपोर्ट प्राइस कम रहता था उसका, ओके, अगर किसी भी कंट्री में आप उस सामान को भेज रहे हो तो उस कंट्री में जिस, जितना उसका प्राइस होगा ना उससे कम में आपको वो सामान जो है मिल जाएगा। तो अगर इंडिया में सिंपल हम बात करें तो उसका बेस्ट एग्जांपल है जो चाइनीज, चाइना का जो गुड्स आता है, चाइना के गुड्स आप देखते हो, चाइना के गुड्स काफ़ी ज़्यादा सस्ते आते हैं ना। सेम चीज़ आप इंडियन मैन्युफैक्चर्ड अगर आप गुड्स देखो, इंडिया के मैन्युफैक्चर किए गुड्स सेम चीज़ महँगा होता है, बट चाइनीज़ गुड्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा हद तक जो है वो सस्ते रहते हैं। टॉयज़ देखो, आपको पता है कितने ज़्यादा हमारा जो मार्केट है वो मोस्टली चाइनीज़ आइटम से भरा पड़ा है। सो चाइनीज़ गुड्स जो है सस्ते में हम जो है हमें मिल जाता है, तो इसको इम्पोर्ट करना जो है काफ़ी सस्ता रहता है। बट उससे दिक्कत किसको आती है? उससे दिक्कत आती है हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को। जो डोमेस्टिक हमारे मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको जो है, अ, दिक्कत आती है, क्योंकि उनके सामान अब कौन खरीदेगा, कोई नहीं खरीदेगा। जब आपको देखो टॉयज़ खरीदना है, सिंपल हम आप टॉयज़, सिंपल टॉयज़ की एग्जांपल लेते हैं, हम वैसे जो है अपने लोकल वालों से लेते थे, बट अब हमें दिख रहा है कि भाई चाइना का माल जो है सस्ते में मिल रहा है। टेडी बियर्स हो गया, सॉफ्ट टॉयज़ हो गया, कार्स हो गया, बस हो गया, वो जो छोटे-छोटे टॉयज़ वगैरह आते हैं वो सब आपको सस्ते में मिल रहा है, तो आप ऑब्वियसली जो है सस्ता वाला चीज़ लोगे ना। तो यहाँ पे पिट जाते हैं हमारे बेचारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स। तो ये सोचा गया कि भाई इनको जो है ये, आ, इनको बचाना पड़ेगा, जो हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स है उनको इस चीज़ से जो है बचाना आपको पड़ेगा। उससे एक कंट्री जो है एक अडॉप्ट कर सकता है anti dumping measure. Okay, so this is your anti dumping measure. So domestic industry को बचाने के लिए एक कंट्री जो है Anti-Dumping मेजर को जो है वो अप्लाई कर सकता है। बट अगेन आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप ऐसा कोई वैलिड होना चाहिए, वैलिड प्रॉब्लम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने जो है Anti-Dumping मेजर लगा लिया और बाहर से सामान अंदर ही नहीं आ पा रहा। ओके, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आपको देख दाख के जो है लगाना है Anti-Dumping मेजर, आप जो भी कर रहे हो। तो ये अगेन जो है ये एक प्रॉब्लम ही है हमारा जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है वो थ्रेटन हो जाता है, तो उनको सेफगार्ड करने के लिए एक्शन लेने पड़ते हैं। सेफगार्ड एक्शन हम लेंगे बट सेफगार्ड एक्शन भी यहाँ पे देख के लेना पड़ेगा। इसके अलावा जो एक और जो मेन प्रॉब्लम रहता है दैट इज़ योर बायोडाइवर्सिटी का। देखो इंडिया की अगर हम बात करें, इंडिया में जो हेरिटेज है वो काफ़ी ज़्यादा रिच है, ओके। हमारे जो है फ्लोरा फौना, हम, हम पौधे पेड़ पौधों वगैरह की बात करें, औषधि आयुर्वेदिक औषधि वगैरह की बात करें, इसके अलावा जो मेन हमारे एंशिएंट स्क्रिप्ट्स, स्क्रिप्ट्स वगैरह जो थे, जो पुराने जो है पुराने टाइम में जो है ऋषि मुनियों ने वगैरह लिखे, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल चीज़ें हैं। तो यहाँ पे अब क्या हो जाता है, उन चीज़ों को प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी भी हमारी ही हो जाती है। एंड इन सबको थ्रेट कहाँ से मिलता है, जो एम एन सीज होते हैं, ओके, जो बिग बिग कॉर्पोरेट्स होते हैं, वो, वो हमारे लिए थ्रेट है। तो यहाँ पे जो है पेटेंट्स वगैरह जो है ग्रांट करते हैं यूनाइटेड स्टेट्स वाले जो है, अ, इन्वेंशन वगैरह के लिए, और वो इन्वेंशन में क्लेम करते हैं कि हमने भाई टर्मरिक वगैरह यूज़ किया या फिर कोई ऐसा मेडिसिनल वैल्यू नीम वगैरह के पत्ते यूज़ किया, तो वो उस चीज़ पे पेटेंट कर, कर देते हैं, बट वो चीज़ गलत है उस पे पेटेंट करना है ना। तो ये चीज़ जो है वो, अ, इस तरीके के पेटेंट्स जो है आप नहीं कर सकते। और ऐसा में, ऐसे केस में हमें क्या करना पड़ेगा, एम एन सीज और इन सबसे जो है हमें अपने फ्लोरा हो गया, फौना हो गया, हमारे जो एंशिएंट स्क्रिप्ट्स और टेक्सचर जो है हमें उसको बचाना पड़ेगा। तो उनके लिए जो है एक थ्रेट ही है ये चीज़। इसके अलावा ये जो गैट वगैरह में काफ़ी सारे एग्रीमेंट्स हैं, ये जो गैट के एग्रीमेंट्स हैं ये जो है काफ़ी हद तक जो है इम्प्लीमेंट नहीं हुए थे। ये भी जो है काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एक प्रॉब्लम ही बन गया था कि जैसे सब्सिडीज़ वगैरह हो गए, सब्सिडीज़ अगर फार्मर्स को वगैरह देना है तो उसमें भी जो है हमें लगता है कि प्राइस डाउन होगा, पर गलती से हो क्या गया था उसमें प्राइस इंक्रीज ही हो रहा था, कोई इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं लग दिख रहा था। सब्सिडीज़ भी जो थे काफ़ी कंट्रीज़ में, डेवलपिंग कंट्रीज़ में तो या तो प्रोहिबिटेड ही थे या फिर एक्शन, उसको हमने जस्ट एक्शनेबल कैटेगरी में डाल रखा था, उसको प्रॉपर तरीके से जो है इम्प्लीमेंट नहीं किया था। फिर अ, अगर हम, अ, कंट्रीज़ जो पुअर कंट्रीज़ की बात करें, देखो पुअर कंट्रीज़ में तो ऑब्वियसली उनके पास जो है इतने रिसोर्सेज नहीं रहते, इकोनॉमिक पॉलिसी एडवाइस हो गए या फिर लीगल रिप्रेजेंटेशन वगैरह करने का उनके पास इतना नहीं रहता है। प्लस ये जो, अ, एम एन सीज वगैरह है ये काफ़ी सारी चीज़ों को मिसयूज़ कर देते हैं क्योंकि उनके पास पावर्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा है। तो इसके ये सारा जो है ये सब इम्प्लीमेंटेशन में ही आता है कि जो प्लेइंग फील्ड होता है ना वो इक्वल नहीं है सबके लिए। फेवर यहाँ पे किसका हो रहा है, फ़ायदा यहाँ पे किसका हो रहा है, डेवलप्ड कंट्रीज़ का। तो ओवरऑल फ़ायदा हम देखें इन सब का, गैट बना दिया, डब्ल्यू टी ओ बना, सब बना दिया, बहुत अच्छी बात है, बट इससे जो है फ़ायदा मेनली आपका डेवलप्ड नेशंस का ही हो रहा है, डेवलपिंग नेशंस को बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं हो रहा। तो ये सब छोटे-छोटे कुछ इश्यूज थे, कुछ छोटे ही नहीं है, मेजर इश्यूज थे जो कि यहाँ से इस टॉपिक में आपको देखने को मिलेगा, इस पूरे के पूरे टॉपिक में with respect to your GATT, with respect to your multi trade, जितने भी जो नेगोशिएशंस वगैरह हुए हैं, तो इन सब में ये मेन प्रॉब्लम्स निकल के आती हैं। तो इसी के साथ हमने ये जो चैप्टर है, ये Unit19 जो है हमने इसको कवर अप कर लिया है। इसमें मेनली Globalisation जो है, Globalisation का टॉपिक हमने देखा कि Globalisation होता क्या है, MultilateralTrade नेगोशिएशंस जो है, नेगोशिएशंस वो वगैरह किस तरीके से होते हैं, और इन्हीं नेगोशिएशन से निकल के आया हमारा WorldTradeOrganisation, जिसके फंक्शंस वगैरह हमने देखे, ट्रिम्स और ट्रिप्स, उसमें जो एग्रीमेंट्स थे, agreement on trade related investment measures as well as agreement on trade related aspect of intellectual property rights, इन दोनों को जो है हमने देखा। And finally we studied about the Indian patent act, जो Indian patent act था 1970 का, इसके बारे में हमने शॉर्ट में पढ़ा, जिसमें कि हमने देखा कि इन्वेंशन क्या होता है और Patenting वगैरह के बारे में हमने देखा। एंड फाइनली कुछ प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज देखे, ये पूरे Globalisation एंड WTO वगैरह से रिलेटेड, ट्रेडिंग से रिलेटेड, इंटरनेशनल ट्रेडिंग वगैरह से रिलेटेड गैट के आने के बाद क्या-क्या दिक्कतें आई, और दिक्कतों में मेनली यही है कि भाई सब कुछ बायस्ड है टुवर्ड्स कौन, डेवलपिंग नेशंस, डेवलप्ड नेशंस के लिए सब कुछ बायस्ड है। डेवलपिंग नेशंस तो वही अपना जहाँ थे वहीं पे स्ट्रगल कर ही रहे हैं। सो, इसी के साथ आपका यूनिट कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching. Like, share and subscribe to Ria's classes. Thank you and bye bye.